वही महराश के गचिरोली में हुए नकसली हमले पर सियासत भी तेज हो गई है विपक्षिदलों के नेताओं ने इस हमले पर प्रदेश सरकार के साथ ही केंदर सरकार पर भी हमले किये और प्रदेश के मुख्यमंत्री देवेंदर पड़नवी से स्तीफा देने की मांग कर दी इसलिए इतने लोगों की जान जा रही है तो इसलिए उन्होंने स्तीफा देना ही चाहिए नसीपी नेता मजीद मेमन नकसलियों के इस हमले के लिए राज्य के साथ ही केंदर सरकार को भी जिमिदा ठहराया फड़नावीस और होम मिनेस्टर राजनात और प्रदान मंत्री अर ओल रिस्पॉंसिबल पर इस काइंड अगे जा रहे है लेकिन जब भी पकड़ में आ जाएंगे मुझे विश्वासा ये सरकार उनको छोड़ीगे ले और वहां अपने राजनते की सफर की कामयाबी के लिए प्रार्थना की इस दोरान उनके साथ कई बीजेपी नेता भी मौजूद रहे गुरुद वारे में प्रार्थना के बाद सनी देउल अपने काफिले के साथ करतारपूर साहिप के दर्शन करने भारत पाकिस्तान बौटर पर पहुंचे सनी देउल ने दूर्बीन से करतारपूर साहिप के दर्शन कιए और हाथ जोड़कर प्रार्थना की सनी देउल के पहुंचने की जानकारी मिलते ही आसपास के इलाके के कई लोग उनसे मिलने पहुंच गए लोगों से बाचीत के बाद सनी दियोल का काफिला वहां से निकल गया और सीधे इलाके के ही एक प्राचीन शिव मंदिर पहुचा जहां पहले से ही लोगों की भीड सनी दियोल के इंतजार में जुटी थी मंदिर में दर्शन के बाद सनी दियुल एक स्कूल में भी गए और वहां बच्चों से मुलाकात की इस दोरान सनी दियुल ने पंजाब के लोगों के लिए काम करने का डावा किया साथ ही सनी दियुल के चुनाव प्रचार पर भी सवाल उठा दिये आज भी लोग इंतजार कर रहे हैं कि जब से आए हैं उन्होंने सवाए फिल्मी डायलोग के और अपने दर्शन दिदार दिनाने के लावा कुछ भी ने किया कॉंग्रस के हमले का जबाब देते हुए सनी दियुल ने युबाओं और किसानों के लिए काम करने का तावा किया पंजाब की अलग-अलग हिस्से से लोग सनी दियुल के समर्थन में गुर्दासपुर पहुंचे और उनके रोडशो में शामिल हुए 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 हुए